इत्तिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा योगी चीन एक तरफ का है कि अपने ही मुलक में भी तालीबान की एंट्री है तालीबान जैसे लोग को एक्सपोज करना है तो हो सकता है है, वो तलीबानмен है में ही हैं और वो सुरेश के चौहान अच्छण के बन्दूके लेकर ऊचछ के आते हैं और अगर आप किसी दलित बच्ची का बलातकार कर देते हैं और आप हिंदूत्व के नाम पर उचे हो जाते हैं कि आपने उस बच्ची का रेप कर दिया बलातकार कर दिया तो हमारे भारत में तालिबान है यह हमें जो भगवा कलर का तालिबान दिखा वो हम सब के सामने हैं इस कदर वो तालिबान हमारे भारत में मजबूत हो रहा है कि शायद भाहर के देशों में भी ना हो यहां वो हरे कलर में ढून रहे हैं पहली बात तो कोई भी हमारा केस देख लिए जहां पर किसे विंधू को मारा गया हो और बोला गया हो चल अल्ला अकबर बोल! हमारे भारत में कोई भी ऐसा केस हमने नहीं दिखा पर हमारे भारत में हमने ये देखा कि चल जैश्री राम बोल ने तो तू पिटेगा ने तो तू पाकिस्तान जा हमारे भारत में ये बोला जाएगा कि तुम मुसल्मान है तो हमारी लड़कियों को चूड़ी नहीं पहना सकता अगर तुम मुसल्मान है तो हमारी लड़कियों के हाथ में महंदी नहीं लगा सकता हमने ये देखा और फिर आप कहलें कि मुसल्मान तालिवान होते हैं आरे जनाब अपने अंदर जाक कर देखिए अगर अपने आपको शीशे में देखते होंगे आपको अपने अंदर खुद एक तालिवानी दिखता होगा जो आपने पूरा चोला पहन रखा है उसके पीछे जो लाल कलर चु होते हैं इतने प्यारे लोग होते हैं पर अभी देखिए हमारे भारत में क्या हो रहा है वो लोग अपने उस हिंदूत्व को चमकाने के लिए जो असली हिंदू होते हैं वो जाकर नहां पर तपस्या कर रहे होते हैं आराम से बैटे होते हैं ना उनकली कोई जात ना कोई ध परम उनके लिए छोटा होता है न बड़ा होता है उनके लिए सब बराबर है उसे कहते हैं हिंदुतु असली प्यार्म